Hello everyone, welcome to Arts Study Made Easy. Arts Study Made Easy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। As you know that we have started modern history series of Patna University BA part two syllabus. जैसा कि आपको पता है कि हम लोग आधुनिक यूरोप का हिस्ट्री सीरीज स्टार्ट करें, जिसमें हम लोग Patna University BA part two के syllabus को कवर कर रहे हैं। ये हमारा पांचवा lecture है जिसमें हम लोग reformsofnapoleon को कंटिन्यू करेंगे। इसका ये दूसरा दूसरा पार्ट है, ठीक है। इससे पहले वाले पार्ट को देख लीजिए, आधा lecture इसका उसमें मिलेगा आपको, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब हम लोग देखते हैं कि नेपोलियन ने शिक्षा के क्षेत्र में कौन सा सुधार किया जो फ्रांस को कंट्रीब्यूट करता है एक तरह से, या यूरोप को। बेसिकली हम लोग फ्रांस को ये कंट्रीब्यूट करता है, उसको हम लोग देखेंगे। तो नेपोलियन ने क्या किया, शिक्षण व्यवस्था को चर्च के प्रभाव से मुक्त किया, ठीक है, और उसको मुक्त करके सरकारी नियंत्रण के अधीन कर दिया। पहले क्या था कि शिक्षा जो व्यवस्था था वहाँ पे चर्च का काफ़ी उस पर प्रभाव था। उसने शिक्षण संस्थानों को धर्मनिरपेक्ष बनाने का भी प्रयास करा। इस क्रम में शिक्षा को क्रमशः चार स्तरों में विभाजित किया गया, प्राथमिक लेवल, माध्यमिक लेवल, तकनीकी और विश्वविद्यालयी शिक्षा। यानी कि वो क्या किया, शिक्षा को डिवाइड कर दिया अलग-अलग लेवल में। इसके तहत जो है प्रत्येक नगर में प्राथमिक एवं माध्यमिक स्कूल स्थापित किए गए। नेपोलियन क्या किया, हर एक नगर में जो है प्राइमरी स्कूल्स और मिडिल स्कूल्स को ओपन करवाया। शिक्षा का कार्य जो है वो प्रीफेक्टो और उप प्रीफेक्टो जो अपॉइंट किया था नेपोलियन, उसके अधीन सौंप दिया गया। सैन्य शिक्षा के लिए जो है सैनिक स्कूल बने, तो व्यावसायिक शिक्षा के लिए व्यावसायिक स्कूलों की स्थापना की गई। नेपोलियन जो है हर तरह के शिक्षा को बढ़ावा देना चाहता था, तो जो लोग सेना में जाना चाहते थे उनके लिए सैनिक स्कूल खुलवाया। जो लोग बिजनेस वगैरह ट्रेड वगैरह करना चाहते थे उनके लिए क्या किया, व्यावसायिक स्कूल खोला। उच्च शिक्षण एवं शोध कार्यों के लिए पेरिस विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। अब पेरिस यूनिवर्सिटी का इस्टेब्लिशमेंट किया गया किसके द्वारा, नेपोलियन द्वारा। किसके लिए, हायर एजुकेशन और ये जो शोध होता है, एक्सपेरिमेंट होता है, रिसर्च होता है, उसके लिए। नेपोलियन ने शिक्षकों के प्रशिक्षण के लिए नॉर्मल स्कूल खोले, ठीक है, नॉर्मल स्कूल खोला गया जिसमें टीचर लोगों का ट्रेनिंग होता था, जो आज भी फ्रांस में शिक्षण प्रशिक्षण शिक्षक प्रशिक्षण की प्रतिष्ठित संस्था के रूप में स्वीकार्य है। मतलब आज भी जो ट्रेनिंग स्कूल, जिस टीचर ट्रेनिंग स्कूल जो नेपोलियन के टाइम में खोला गया था, वो आज भी वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फेमस है, प्रतिष्ठित है। गरीब एवं प्रतिभावान विद्यार्थियों के लिए छात्रवृत्ति की भी व्यवस्था की गई। तो जो मिडिल क्लास थे या जो गरीब थे, जो आ, मतलब मिडिल क्लास में नीचे वाले थे और जो टैलेंटेड थे, उसके लिए स्कॉलरशिप का भी व्यवस्था किया गया। शैक्षणिक सुधारों के माध्यम से नेपोलियन के दो उद्देश्य थे। अब नेपोलियन ये सुधार करना क्यों चाहता था, इसके पीछे उसका दो मकसद था। तो पहला था कि वो फ्रांसीसी युवाओं को देशभक्त बना करके अपने प्रति वफादार बनाना चाहता था, और दूसरा था कि शैक्षणिक सुधारों से जो है वो योग्य एवं कुशल नौकरशाही का निर्माण करना चाहता था। मतलब जो एबल हो किसके लिए, नौकरशाही, यानी कि वो ऐसे सिविल सिविल सर्वेंट जो होता है उस टाइप के पोस्ट को किससे फिल करना चाहता था? फ्रांस में जो युवा जो पढ़ रहे थे, जिसको नेपोलियन पढ़ा पढ़ा लिखा करके उस पोस्ट को फिल करवाना चाहता था। तो अन्य सुधारों के समान ही नेपोलियन के शैक्षणिक सुधारों में भी क्रांति के आदर्शों से बिलगाव नजर आता है। आप जैसे पहले जो भी हम सुधार देखें सब में वो क्या था, क्रांति कुछ और चाहता था, नेपोलियन कुछ और कर दिया। इसमें भी शैक्षणिक सुधार में भी अभी तक तो देखते हैं कि सब अच्छा किया, लेकिन देखिए गड़बड़ कहाँ कर दिया। नेपोलियन ने नारी शिक्षा की अपेक्षा जो है नहीं की, सॉरी यहाँ पे नहीं ऐड कर लीजिएगा। उस, उसका मानना था कि लड़कियों को सार्वजनिक जीवन से अलग रहकर केवल घर परिवार संभालना चाहिए, जो कि काफ़ी गलत था। अतः उसके विचार एवं कार्य नारियों की स्वतंत्रता एवं समानता के विपरीत थे। सही बात है भाई, उसका जो विचार था और जो भी काम किया शैक्षणिक फील्ड में वो बिल्कुल वीमेन के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी गलत था, काफ़ी अपोजिट था। अब धर्म के सुधार, मतलब धर्म के क्षेत्र में क्या सुधार किया और पोप से जो समझौता करता है नेपोलियन, उसको हम लोग देखते हैं। तो फ्रांस जो था वो कैथोलिक चर्च के प्रभाव वाला देश था। सत्रह सौ नवासी की फ्रांसीसी क्रांति के बाद चर्च के विशेष अधिकारों को कम करके उसकी संपत्ति को राज के अधीन कर दिया गया था। जो 1789 में क्रांति हुआ तो उसके बाद से चर्च के इन्फ्लुएंस को कम कर दिया गया, उसका जो भी संपत्ति था गरीबों में बांट दिया गया। पादरियों को नौकरशाही के समान राज्य के प्रति वफादारी की शपथ लेनी पड़ती थी। तो जो भी पादरी थे, जो भी फादर वगैरह हुआ करते थे, तो उनको भी अब शपथ लेना पड़ता था क्या कि वहाँ के जो जो भी मतलब आ, क्या बोलते हैं एक तरह से जो शासक हैं उसके प्रति आपको क्या रहना है, वफादार रहना है। जैसे जैसे कि वहाँ के सिविल सर्वेंट वगैरह होते होंगे, यानी कि जो भी ऑफिशियल्स शपथ लेते थे कि हाँ हम हमेशा आपके लिए वफादार रहेंगे, वैसे ही अब पादरियों से भी शपथ दिलवाया जाता था। फ्रांस में होने वाले इन परिवर्तनों से पोप तो पोप क्या था, असंतुष्ट एवं नाराज था। अब भाई पोप का इज्जत चला जाता था ना ये सब करने से, पहले काफ़ी ज़्यादा इज्जत होता था, ये सब कम हो गया तो पोप तो नाराज होना बनता है। साथ ही फ्रांस के आम नागरिक भी क्या थे, पोप के प्रति सहानुभूति रखने लग, लगे थे। अब क्या होता था, पोप नाराज था। अब बहुत सारा लोग अभी भी क्या, आज के भी युग में देखिए धर्म का काफ़ी ज़्यादा प्रभाव है समाज में। अभी भी अगर कोई साधु संत कुछ बात बोलता है या कुछ दुख व्यतीत करता है तो काफ़ी लोग उसके सपोर्ट में आ जाते हैं, तो उस टाइम भी ऐसा ही होता होगा। अतः जनता और सरकार में क्या हो गया, तनाव बढ़ने लगा। अब नेपोलियन जो था वो धर्म के क्षेत्र में तटस्थ था, लेकिन उसको पता था कि धर्म का उपयोग सामाजिक व्यवस्था और राज्य की शक्ति बढ़ाने के लिए कब और कैसे करना है। नेपोलियन काफ़ी दिमाग से ब्रिलियंट आदमी तो था ही, उसको पता था कि धर्म का उपयोग कैसे करें हम सोशल सिस्टम को ठीक करने के लिए और राज्य की शक्ति को एक तरह से बढ़ाने के लिए। उसको पता था कि धर्म का जो है समाज पे काफ़ी ज़्यादा पकड़ है और हम उसका उपयोग कर सकते हैं। तो इस कारण नेपोलियन ने क्या किया, 1802 में पोप के साथ एक समझौता कर लिया, जिसे इतिहास में कॉन्कार्डेट का नाम से जाना जाता है। कॉन्कार्डेट की एक तरह से संधि थी। इन त, इसके तहत क्या होता है, दोनों पक्ष में कुछ बिंदुओं पर सहमति बनता है, कुछ पॉइंट्स है जिसको हम लोग देखते हैं जिस पे वे लोग एक तरह से अग्री करते हैं दोनों साइड, नेपोलियन भी और उधर से चर्च के साइड से पोप भी।
तो कैथोलिक धर्म को फ्रांस के राजधर्म के रूप में स्वीकार लिया गया, जो कि बिल्कुल गलत हुआ। फ्रांस से क्रांति काल में भागे हुए पादरियों को क्या किया गया, ससम्मान वापसी का अवसर दिया गया। जो भी लोग भागे थे क्रांति के काल में उनको बोला गया कि आप आ सकते हैं, वो भी इज्जत के साथ। और जो भी गिरफ्तार किए गए पादरी पादरी लोग थे उनको भी छोड़ दिया गया। पादरियों की नियुक्ति जो था वो प्रथम काउंसलर के द्वारा होगा, हालांकि उसे पोप ही दीक्षित करेगा। ऐसा रूल बनाया गया कि जो फर्स्ट काउंसिल था वही पादरी का अपॉइंटमेंट करेगा, लेकिन उसका जो दीक्षा होता है एक तरह से ट्रेनिंग टाइप का होता होगा, वो कौन करेगा, पोप ही करेगा। पोप ने क्रांति काल में जब्त संपत्तियों यानी कि भूमि पर अधिकार त्याग दिया, साथ ही स्वीकार किया कि पादरियों द्वारा संविधान की शपथ का लेना सही है। तो पोप क्या करता है, उसके अंडर में जो भी संपत्ति था उसको एक तरह से त्याग कर देता है, और जो शपथ वाला सिस्टम चलाया गया, ओथ वाला सिस्टम, पोप उससे अग्री कर लेता है। तो प्रत्येक व्यक्ति को धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया, जबकि राज्य क्या था, धर्मनिरपेक्ष रहेगा। ये कहाँ का बात हुआ, सब व्यक्ति को बोला गया कि आपको धार्मिक स्वतंत्रता दे दिया जाता है, अधिकार दिया गया, जबकि राज्य क्या था, धर्मनिरपेक्ष रहेगा। लेकिन ऊपर हम लोग देखे हैं कि कैथोलिक धर्म को फ्रांस के राजधर्म के रूप में स्वीकार कर लिया गया, तो राजधर्म निरपेक्ष कहाँ से हुआ भाई, मुझे तो नहीं समझ में आ रहा है। नेपोलियन का पोप के साथ एक महत्वपूर्ण समझौता था, क्योंकि अब चर्च एवं फ्रांसीसी क्रांति के परिवर्तन एक दूसरे के विरोधी नहीं बल्कि सहयोगी बन गए थे। अब क्या हुआ कि दोनों एक दूसरे का पहले क्या था, विरोधी था, क्रांति के बाद क्या था, नेपोलियन उसका विरोधी था, लेकिन नेपोलियन अपना दिमाग चलाया और दोनों समझौता करके एक दूसरे का एक तरह से हेल्प करने लगे कि आप भी बने रहो, हम भी बने रहते हैं, दोनों का काम चलता रहेगा। तो यह समझौता नेपोलियन के लिए दो तरह से लाभप्रद रहा। अब नेपोलियन को इसमें दो तरह से फायदा हुआ, कौन कौन सा, तो पहला फायदा यह हुआ कि धार्मिक मामलों में पोप की प्रधानता नाम मात्र रह गई। अब एक तरह से उसका पावर जो है पोप का ऐसे ही कम हो चुका था, तो धर्म के क्षेत्र में पोप का कुछ पावर रह नहीं गया। और दूसरा था, चर्च की भूमि प्राप्त करने वाले बहुसंख्यक किसान नेपोलियन के भक्त हो गए। अब जिन किसानों के पास भूमि नहीं था उनको चर्च का भूमि मिल गया, वे लोग नेपोलियन से खुश हो गए। उधर पोप का भी पावर कम हो गया। ओवरऑल दो तरह से नेपोलियन का ही फायदा हो गया। हालांकि नेपोलियन का पोप के साथ समझौता भी उसे क्रांति के हंता के रूप में स्थापित करता है, क्योंकि क्रांति का लक्ष्य धर्म एवं शासन को अलग रखना था। पहले क्या था, धर्म और शासन को अलग करना ही क्रांति का मकसद था, लेकिन क्रांति के बाद अलग हुआ, लेकिन फिर नेपोलियन क्या करता है, फिर से एक कर देता है। तो भाई क्रांति करने का फायदा ही क्या हुआ। अब देखते हैं विधि संबंधी सुधार, कुछ लीगल रिफॉर्म क्या करता है नेपोलियन। तो नेपोलियन ने फ्रांस में मौजूद विभिन्न प्रकार के कानूनों को तार्किक एवं एकरूप बनाने के क्रम में उन्हें संहिताबद्ध करवाया। एक तरह से जो है उसको कॉन्स्टिट्यूशन के फॉर्म में करवाया, जैसे कॉन्स्टिट्यूशन में रहता है ना सब कुछ अरेंज्ड वे में, तो वैसे वहाँ पे जो भी लॉ वगैरह थे उसको एक तरह से अरेंज करवाया नेपोलियन। जो पुरातन व्यवस्था के कानूनों में विसंगतियाँ थी, यानी कि पहले से जो सिस्टम चला आ रहा था उसमें जो भी कमी था, अतः जन सामान्य में कानूनों के प्रति आस्था बढ़ाने एवं कानून में स्पष्टता लाने के लिए उसने कानूनों को लिपिबद्ध करवाया। तो नेपोलियन क्या करता है कि लोगों में लोगों के अंदर मतलब एक तरह से जो कानून है उसमें ट्रांसपेरेंसी आए, लोग उसको अच्छे से समझ सके, उसके लिए कानूनों को क्या करवाया, एक तरह से स्क्रिप्चुरल फॉर्म दिया, ठीक है, लिपिबद्ध करवाया। उसका यह संग्रह नेपोलियोनिक कोड के नाम से जाना जाता है, नेपोलियन कोड या नेपोलियन संहिता कहा जाता है। और इस संहिता के निर्माण में नेपोलियन ने व्यक्तिगत रुचि ली थी। नेपोलियन जो था इसमें नेपोलियनिक कोड जो बनवाया उसमें वो अपना काफ़ी ज़्यादा पर्सनल इंटरेस्ट दिखाया था। इस कारण उसके निजी विचारों एवं मूल्यों का प्रभाव संहिता पर दिखाई देता है। यानी कि नेपोलियन का जो संहिता बना उसमें उसका पर्सनल इंटरेस्ट और पर्सनल जो थॉट था उसका काफ़ी ज़्यादा दिखता है उसमें। नेपोलियन ने इसी क्रम में कहा भी था कि मेरी जो वस्तु कभी भुलाई नहीं जा सकती वो मेरी चौदह युद्धों में विजय नहीं बल्कि कानून संहिता है। वस्तुतः मेरे ये सुधार ग्रेनाइट पर लिखे हुए हैं। तो नेपोलियन बोलता है कि वो अपने ज़िंदगी में जो भी युद्ध लड़ा है उसमें से चालीस युद्धों में वो शायद विजय भी पाया है, तो वो सब लोग भूल सकते हैं, लेकिन ये जो मैं कोड बनाया हूँ नेपोलियनी कोड, इसको लोग कभी भूलेंगे नहीं, ये मैं ऐसा बनाया हूँ। और लेकिन ये क्या है, ग्रेनाइट पर लिखा हुआ है, अंतर बस यही है। नेपोलियन ने कोड के तहत कुछ सुधार किया और उस सुधार को हम लोग देखते हैं। इसके तहत जो था वो नागरिक एवं आपराधिक कानून को सुस्पष्ट व्याख्या की गई और अपराध के लिए एक समान दंड विधान लागू किया गया, यानी कि सिविल लॉ जो था और क्रिमिनल लॉ, यानी कि सिविल लॉ और क्रिमिनल लॉ बनाया गया अलग अलग। पहले क्या था, सारे कानून एक ही तरह से थे, जो भी जो भी मतलब दंड वगैरह होते था एक ही तरह से दिया जाता था, कंफ्यूजन था उसमें, कुछ भी क्लैरिटी नहीं था। तो अब जो भी मतलब नागरिक से रिलेटेड जो भी कानून था उसको अलग किया गया, क्रिमिनल से रिलेटेड जो भी कानून था उसको अलग करा गया, और जो एक समान दंड विधान लागू किया गया, मतलब जो भी उस कानून के अंदर जो भी होगा, जो भी उस कानून का उल्लंघन करेगा उसके लिए एक ही दंड होगा, चाहे वो किसी भी स्टेट का हो, कोई भी हो। साथ ही विधि संहिता में निजी संपत्ति के सिद्धांत को मान्यता दिया गया, यानी कि ये जो संहिता था संहिता था उसमें पर्सनल प्रॉपर्टी के राइट को एक तरह से मान्यता दे दिया गया। नागरिकों को पारिवारिक विषय में विवाह एवं तलाक के अधिकार दे दिए गए, यानी कि मैरिज और डिवोर्स का राइट भी दे दिया गया लोगों को। इसमें जो है धार्मिक तत्वों की भूमिका को समाप्त कर दिया गया। नेपोलियन ने पारिवारिक अनुशासन पर बल दिया। वो जो है फैमिली एक तरह से मेंटेन रहे, फैमिली में डिसिप्लिन को मेंटेन रखने, देखिए फैमिली से ही गांव बनता है, गांव से ही डिस्ट्रिक्ट बनता है, तो एक तरह से फैमिली जो होता है विलेज के बाद सबसे स्मॉलर यूनिट होता है। विलेज वैसे देखा जाए तो सबसे स्मॉलर यूनिट होता है एडमिनिस्ट्रेशन का, और विलेज किस चीज़ से बना हुआ है, फैमिली से। तो नेपोलियन जो है फैमिली के अनुशासन पर काफ़ी ज़्यादा बल दिया। इसी के क्रम में जो है परिवार के मुखिया को व्यापक अधिकार दिए गए। वो जो है जो भी फैमिली का हेड होता था उसको काफ़ी ज़्यादा राइट दिया। उदाहरण के तौर पे जैसे आप देख सकते हैं कि जो परिवार का प्रधान होता था, यानी कि जो हेड होता था फैमिली का, उसको अधिकार दिया गया कि वह अपनी संपत्ति का हस्तांतरण किसी को भी कर सकता है, यानी कि वो जिसको भी चाहे वो अपना जो प्रॉपर्टी है उसको क्या कर सकता है, ट्रांसफ़र कर सकता है। महिलाओं को पुरुषों के अधीन स्वीकार किया गया, ये एक गलत काम कर दिया गया नेपोलियन के द्वारा।
महिला जो है वो सिर्फ पुरुषों के अधीन रहेगी, यानी कि पुरुषों के अंडर में रहेगी। संहिता में स्पष्ट कहा गया कि महिलाओं को अपने पति के प्रति आज्ञाकारी होना चाहिए, यानी कि जो उसके पति बोले वही करना चाहिए। वस्तुतः यह प्रावधान नागरिकों की समानता और स्वतंत्रता के आदर्शों के विपरीत है, यानी कि लिबर्टी और इक्वलिटी में कहीं भी मैच नहीं खाता है, बिल्कुल भी अपोजिट था एक तरह से। नेपोलियन के अन्य सुधारों के समान संहिता भी क्रांति की मूल भावना का विरोध करती है। तो नेपोलियन का जो ये संहिता था इसमें भी एक तरह से क्रांति का आपको अपोजिशन ही दिखेगा, सपोर्ट नहीं दिखेगा। अब व्यापारिक संहिता भी श्रमिकों के हित की उपेक्षा करती है एवं श्रमिकों को संघ बनाने पर पुरातन व्यवस्था के समान प्रतिबंध जारी रखती है। तो जो व्यापारिक संहिता लाया, इस ये जो नेपोलियन ओवरऑल कोड था, जो लीगल रिफॉर्म किया था, उसमें जो उसमें भी क्या था, जो लेबर लोगों को यूनाइट होने का, अपना संघ बनाने का, ऑर्गेनाइजेशन बनाने का राइट नहीं दिया गया, यानी कि पुरातन व्यवस्था के समान ही उनके राइट्स को रहने दिया गया। इसी प्रकार नेपोलियन संहिता बुजुर्ग वर्ग के हितों को संरक्षित करती है। तो जैसे पहले चला आया, जो नेशनल असेंबली जैसे जो भी राइट दिया था, नेपोलियन भी सेम उसी तरह कर दिया। ये भी हल्का सा मिडिल क्लास की तरफ क्या हो गया, झुक गया। विधि भूमि संबंधी एवं संपत्ति की रक्षा से जुड़े कानूनों को मजबूत बनाया गया, जो बुजुर्गों वर्ग के हितों के अनुरूप ही था। अब जो भी लैंड से रिलेटेड जो भी था, जो भी प्रॉपर्टी से रिलेटेड जो भी लॉ था, उसको क्या किया गया, एक तरह से स्ट्रॉन्ग किया गया। और लैंड और प्रॉपर्टी किसके पास था, जो बुजुर्गों वर्ग था, जो ब्यूरोक्रेसीज था। तो यहाँ पे हालांकि यह भी सत्य है कि नेपोलियन संहिता सारगर्भित, सुसंगत एवं सरल सरल शैली में होने के कारण फ्रांस से बाहर भी लोकप्रिय हुआ। तो यानी कि जो नेपोलियनिक कोड था वो काफ़ी ज़्यादा मतलब एक तरह से सिंपल फॉर्म में बनाया गया, काफ़ी ज़्यादा एक तरह से मेंटेन्ड बैलेंस्ड फॉर्म में बनाया गया था, जिसके कारण वो यूरोप के अन्य भी देश में क्या हुआ, एक तरह से फेमस हो गया। लेकिन हर जगह इसमें आप देख सकते हैं कि जो क्रांति का अपोजिशन था वो दिखता है हर जगह। इस कारण जो है बेल्जियम, नीदरलैंड, इटली, जर्मनी के कानूनों में संहिता के रूप में बदलाव भी किए गए। तो नेपोलियनी कोड का ही असर था, इन इस संहिता का ही असर था, जिसके कारण जो है बाकी के यूरोपियन देशों जैसे बेल्जियम, नीदरलैंड, इटली, जर्मनी के भी कानूनों में संहिता के अनुरूप क्या किया गया, बदलाव किया गया। अब जो है नेपोलियन अगला सुधार, नेपोलियन का अगला कंट्रीब्यूशन क्या था, तो नेपोलियन ऑस्ट्रिया और इंग्लैंड से संधि करता है, कुछ संधि करता है, देखते हैं क्या करता है। तो नेपोलियन ने क्रांतिकालीन आर्थिक, शैक्षणिक, धार्मिक एवं प्रशासनिक अराजकता को समाप्त करके शांति व्यवस्था स्थापित करने का प्रयास किया। अब नेपोलियन तो हर फील्ड में सुधार कर चुका था, अब क्या था, अब उसको शांति स्थापित करना था, फ्रांस में एक तरह से शांति लाने का प्रयास करना था उसको।
और इसी प्रयास के क्रम में उसने आंतरिक व्यवस्था में स्थिरता लाने के बाद फ्रांस विरोधी गुट इंग्लैंड, ऑस्ट्रिया एवं रूस से निपटने की तैयारी शुरू कर दी गई। और ये जो शांति स्थापित करना चाहता था नेपोलियन, तो उसी मतलब प्रोसेस में वो क्या सोचता है कि इंग्लैंड, ऑस्ट्रिया और रूस से अब निपटना पड़ेगा। सबसे पहले उसने इटली से होकर ऑस्ट्रिया पर आक्रमण किया। वो क्या किया, इटली के थ्रू जाता है और ऑस्ट्रिया पे आक्रमण कर देता है। ऑस्ट्रिया क्या होता है, हार जाता है। तो ऑस्ट्रिया पराजित होकर के नेपोलियन से फरवरी 1801 ईस्वी में ल्यूनविले नाम के स्थान पर उससे संधि कर लेता है, जिसको ल्यूनविले संधि भी बोला जाता है। तो इसी क्रम में क्या होता है, रूस जो है वो ऑस्ट्रिया का पहले सपोर्टर रहता है, तो रूस ऑस्ट्रिया से नाराज हो जाता है और नाराज होकर के वो जो गुट था ऑस्ट्रिया, रूस, इंग्लैंड वगैरह का, उस गुट से रूस गुस्सा होकर के मतलब एक तरह से बाहर हो जाता है। अब उसमें क्या बचता है, ऑस्ट्रिया को हरा ही दिया रहता है, अब बचता है सिर्फ इंग्लैंड। तो इंग्लैंड ही फ्रांस को अब सिर्फ चुनौती देने वाला रहता है। तो अंत में जो है मार्च 1802 में क्या करता है फ्रांस, इंग्लैंड के मध्य अमीन्स की संधि हो गई, ठीक है, फ्रांस और इंग्लैंड के मध्य, जिसके तहत इंग्लैंड ने नेपोलियन के नेतृत्व वाली नवगठित सरकार को मान्यता प्रदान कर दी। यानी कि जो इंग्लैंड था उस टाइम एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ नेपोलियन जो है इस सरकार को चला रहा है, यहाँ का जो मतलब जो भी करता धरता है वो अब नेपोलियन है, एक तरह से उसको एक्सेप्ट कर लिया। जैसे अभी आप देखिए कि इजराइल को अभी भी बहुत सारे कंट्री एक्सेप्ट नहीं करते हैं, जैसे अपना बेस्ट एग्जांपल है ये पड़ोसी पाकिस्तान, आज भी वो इजराइल को एक्सेप्ट नहीं करता है, देश मानता ही नहीं है इजराइल को। तो वैसे ही उस टाइम भी होता था कि नेपोलियन को जब तक मतलब मानेंगे नहीं तब तक डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं होगा किसी कंट्री के साथ, और जब तक डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं होता है, ट्रेड कॉमर्स उसके साथ कोई भी संबंध इस्टेब्लिश होगा ही नहीं। तो साथ ही इंग्लैंड ने फ्रांस के जीते हुए उपनिवेशों को वापस कर दिया, यानी कि इंग्लैंड जो फ्रांस का उपनिवेश जीता था पहले उसको क्या कर देता है, वापस कर देता है। इस प्रकार सत्रह सौ बानवे में हुए फ्रांस की क्रांति के बाद से युद्धरत यूरोप को 10 वर्ष बाद युद्धों से मुक्ति मिली। यानी कि इससे पहले क्या होता है, 10 वर्ष तक कभी इससे कभी उससे लगातार लड़ाई होते रहता है। तो 10 साल बाद जो है सत्रह सौ बानवे में हुए फ्रांस की क्रांति के बाद जो है 10 साल बाद ये वहाँ पे जा कर के थोड़ा शांति इस्टेब्लिश होता है। लेकिन ये जो शांति होता है यह शांति अस्थायी नहीं रहता, ये कुछ ही दिनों का शांति होता है, क्योंकि 14 महीने बाद वहाँ पे युद्ध का एक नया दौर शुरू होता है और यह जो था वो पहले से और भी उग्र और भयानक दौर शुरू हो जाता है युद्ध का। ठीक है, तो आज के लेक्चर में इतना ही। अगले लेक्चर में हम लोग देखेंगे नेपोलियन का पतन, यानी कि कैसे नेपोलियन का डाउनफॉल हो जाता है। Thank you for watching, stay tuned with us.